हेलो एप्रेवन आई वेल्केम यू अल्ट कॉंकर उप्यसी प्रिलिम्स डोस 2020 की सीरीज में यह हमारा 33 लेक्चर है जहां पर मैं कोईट 19 थेरपीज और आंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस के बारे में डिसकस करूँगा कॉंप्रिहेंसिब वे में यह डिसकस्षिन हिंदी में होगी देखें यह टॉपिक को आप रिलेट कर सकते हों साइंसे टेकनोलोजी से अल्रेडी आंटी बियोटिक रेसिस्टेंस दुनिया में बड़ी समस्या थी और कोईट 19 ने इस खत्रे को काफी बढ़ा दिया है कोईट 19 के दुनिया में आने से पहले से ही AMR जो है अंटी माइक्रोबियल रेसिस्टेंस एक बहुत बड़ी चुनवती के रूप में था इसके पीछे रीजन ये है कि हमारे पास ज्यादा नहीं अंटी बयोटिक नहीं है और जो अल्रेडी एक्जिस्टिंग बैक्टेरिया है वो दवाएं के प्रती रेसिस्टेंस हुए जा रहे है तो ये अंटी बयोटिक क्राइसिस जो हमारे सामने खड़ी थी ये COVID-19 आने से और ज्यादा बढ़ सकती है अब ये AMR है क्या actually मैं इसकी definition क्या है इसकी definition कुछ इस तरह से होगी जो microbes है microbes यानि bacteria, fungi, viruses या फिर parasites इनका दवायों के प्रती resistance डेवलब कर लेना तो इसे AMR कहा जाता है medical terms में और हम commonly क्या कहते हैं इसे antibiotic resistance कहते हैं बोलने का मतलब ये है कि जब को दवाई लेता है लेकिन अब ये दवाई इस बंदे के शरीर पर असर नहीं करेगी क्यूंकि वो bacteria अब उस दवाई से खतम नहीं होगा क्यूंकि वो bacteria resistance power डेवलब कर लिया है और वो micro organisms जो AMR डेवलब करते हैं उन्हें हम super bucks कहते हैं देखें यहां पे super bucks अब सवाल ये पैता होता है कि antibiotic लेने के बादी ये micro organisms मर क्यों नहीं रहें देखें डॉक्टर हमेशा prescribe करता है कि तीन दिन के antibiotics लेना सुबा शाम दो पर या दिन में एक तो आप क्या करते हो एक दिन लेते हो इसे होगा क्या अगर 10 bacterias हैं ऐसे जिनको antibiotic से मारा जा सकता है लेकिन आपके antibiotic कम लेने से होगा ये या तो 8 मर जाएंगे और 2 बच जाएंगे या ऐसा होगा ये कमजोर हो जाएंगे लेकिन फिर बात में जैसा आप antibiotic stop कर देते हों ये क्या होगे इनकी immunity अगर मैं बोलूँ कोई-19 में बहुत जादा immunity चल रहा है let me relate it with immunity ये लोग इतना power develop कर लेते हैं कि next time जो antibiotic लोग गया उससे लड़ लेंगे ये क्या होगा फैमिलियर हो जाएंगे ये antibiotic को लेकर कि ये इस तरह से काम कर रहा है तो हमें हमनारी defense wall इस तरह से बनानी होगी ये समझ में आजाएगा अगर दो बस्ते हैं तो ये क्या होगे ये multiply हो जाएंगे within no time ये बहुत ज्यादा multiple हो जाएंगे और फिर antibiotic इनके उपर काम नहीं करेंगे ये resistance power develop कर लेते हैं तो don't be a doctor if you are not a doctor or unless you don't have a degree तो अब question ये उठता है resistance bacteria में कैसा आता होगा कैसा bacteria resistance develop करने का power खोज लेती है जो तरीखें होते हैं वो दो तरह से हो सकते हैं एक होता है natural resistance natural resistance में वही होगा जो मैंने process बताया था ये naturally natural way में अपना process इना develop कर लेगी अपना resistance develop कर लेगी ठीके दूसरे में क्या होगा genetic mutation के दौरा ये process develop किया जा सकता है bacteria के दौरा अब बात करता हूँ COVID-19 और AMR के link के बारे में देखे COVID-19 जो है वो इनसान के lungs को असर करती है ये एक viral बीमारी है इसमें pneumonia हो रहा है अब pneumonia और फेपडों की बीमारी काफी सारे दूसरे bacterias और viruses से भी हो सकती हैं तो हो ये रहा है जब patients COVID-19 का test करवा के जब hospitals में admit हो जा रहे हैं तब doctor उन्हें दूसरे antibiotics दे रहे हैं just to sure by any chance उसे pneumonia किसी और bacteria के कारण ना हो तो उसके कारण उसकी तबियत खराब ना हो जाए तो उसे antibiotic prescribe कर दो ऐसा नहीं चलेगा तो देखे अब reasons क्या है AMR के क्या reasons है ऐसे जिसके कारण ये AMR develop हो रहा है bacterias में देखे बहुत सारे reasons है जिन में से थोड़े मैंने लिस्ट किये हैं एक दो तीन चार्ट पांस है ये पहला वाला क्या है inappropriate use of medicines जैसा कि overuse कर लेना अभी मैंने बताया था पांस दिन और दो दिन का example दे कर किस तरह से antibiotics लेना है जिसके कारण जो medicines की quality है वो भी compromise हो चुकी है वो भी poor है और इसी वजह से ये कमजोर दवाई ये बैक्टिरिया को मारते नहीं है सिर्फ कमजोर कर देते हैं कुछी समय के लिए फिर उसके बाद भी वापस री एनर्जाइज हो जाते हैं और multiple हो जाते हैं तो ये क्या है अगें drug resistance ये डेवलप कर लेती है बैक्टिरिया तीसरा है animal husbandry जब animal rearing करते हूं आप के animal की growth के लिए कुछ antibiotics देना animal को injection, esteroids वगरा देना उससे क्या होगा उससे होगा ये के वही animal rearing के टाइम पे आप उसका दूद पीना या उसके meat को खाना या अंडा वगरा जो भी है ये सारे चीज़ें वो आपके जिसम में जाएंगे मतलब आपके जिसम में फिर से antibiotics जा रहे हैं तो इससे होगा ये microorganisms familiar हो जाएंगे कि ये antibiotics है इस तरह से हमें लड़ना है similarly fourth one is poor infection prevention and control यहाँ पे क्या होगा infection prevention के लिए और control के लिए हमने कुछ steps ही ने लिए हैं इसके कारण फिर से microorganism resistance develop कर लेगा और सबसे बड़ा खत्रा तो वो लोगों को होता है जो hospitals में होते हैं ये लोग main reservoir का काम करते हैं micro organism के लिए कि यहाँ पे organisms आ रहे हैं दवायों के साथ और एक तरह से एक mechanisms develop कर ले रहे हैं किस तरह से लड़ना है last one weak surveillance system हमारे पास इतनी सारी technology होने के बाउजित भी we are unable to detect emergence of resistance और proper actions लेने में भी पीछे हो गए हैं अब देखिए जो initiatives लिए गए हैं ऐसा नहीं है कि proper action completely नहीं लिए हैं हाँ थोड़े initiatives लिए गए हैं world health organization के द्वारा कि किस तरह से हम AMR को address कर सकें सबसे पहले आता है glass glass global antimicrobial resistance surveillance system इसमें होगा ये ये एक standardized approach को support करेगी जहां पर collection, analysis and sharing of data होगा related to antimicrobial resistance अगर हमारे पास data होगा कि किस तरह से ये bacterias, कौन सी medicines पर कैसा react करके अपना defense wall create करे हैं तो हम इसके solutions ढूंड सकते हैं, हम नई antibiotics की तलाश कर सकते हैं second होगा aware tool, ये ज्यादा तर news में होता ही है देखें यहां पर क्या होगा, इसका aim ये रहता है हमेशा कि policy makers को guide कर सकें और health workers, जो आंगरमाडी workers हैं या nurses होंगे, ये doctors होंगे, ये health workers में आते हैं कि ये लोग को किस तरह से बता सकें, किस तरह से guide कर सकें, कि use of antibiotics safe way में और effective way में किस तरह से होगा और ये classify करता है antibiotics को three groups में पहले number पे आता है Global Antibiotic Research and Development Partnership ये encourage करता है research and development में through public-private partnership government और private hospitals मिलकर या research developments मिलकर इस तरह की technology develop कर सकें second number पे आता है Interagency Coordination Group of Antimicrobial Resistance इसको establish किया गया था United Nations General Secretary के दौरा के काफी सारा improvement ला सके coordination में coordination किस के बीच में international organizations और effective global action के बीच में कि international organizations को ये बता सकेंगे किस तरह से ensure किया जा सकता है effective global action और lastly one health approach one health approach क्या होता है देखिए one health approach के बारे में already मैंने discuss क्या है कि ये एक ऐसा health approach होगा जहां पे हम human beings का, animals का and environment का ये सारों का दिहान रखें कि किस तरह से best practices approach करना है, promote करना है कि emergency को कैसे tackle कर सकें और spread of antibiotic resistance क्या है वो समझा सकें लोगों को और ये use of antibiotics बताएगा humans में और animals में तो ये होगा one health approach कि human beings में किस तरह से antibiotics कौन सी quantity में use करना है animals में किस तरह से use करना है, कौन सी quantity में use करना है ये one health approach के साहरे होगा अब बात करतेंगे, इंडिया में किस तरह से steps लिए गए हैं, ये AMR को tackle करने के लिए national antimicrobial resistance research और surveillance network ये दोनों strengthen करते हैं, surveillance of AMR किस तरह से, again, जब data होगा, तभी हम surveillance strong कर सकते हैं कि ये compile किया जाएगा यहाँ पे national data of AMR at different levels of healthcare second, national action plan भी हमारे पास, कि किस तरह से हम AMR के लिए AMR के against में लड़े, that aims to understand emergence, spread and factors यहाँ पे बताया जाएगा कि किस तरह से ये emerge हो रहा है, spread हो रहा है और कौन से factors हैं, जो AMR को influence कर रहे हैं और तीसरा, red line campaign red line campaign में ये बताया जा रहा है कि antibiotics packaging को किस तरह से करब कर सके, over the counter cell के बहुत ज्यादा antibiotics बेशना नहीं है, prescription के बिना antibiotics बेशना नहीं है, इस तरह से guidelines की awareness कराए जाएगी red line campaign में this is for today, thank you very much